दोस्तों, GK का सवाल जो जीवन में आप लोगों को खुशी हमेशा के लिए मिलेगी, तो चलिए इस वीडियो को अभी और इसी वक्त शुरू करते हैं कि हमेशा के लिए आप लोगों के पास से बीमारी मिट जाए और आपके जीवन में हमेशा खुशी रहे। सवाल नंबर एक, अस्थामा की बीमारी क्यों होता है अस्थामा वाले लोगों को? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दोस्तों इसका सही आंसर है, जिन लोगों को अस्थामा की बीमारी है उनको ठंडा सामान बिल्कुल नहीं खाना चाहिए। ठंडा सामान खाने से अस्थामा की बीमारी होती है, इसीलिए जब भी वो खाना खाएं तो एक दो पका करके लहसुन जरूर देना चाहिए। दोस्तों सवाल नंबर दो, सिंगर लोगों को गाना गाने से पहले क्या करना चाहिए? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा कि ऐसी जानकारी मिलती रहे हमेशा। दोस्तों इसका सही आंसर है, चीनी का शरबत जरूर पीना चाहिए, इससे गला मधुर हो जाता है। गाना गाने से पहले एक गिलास चीनी का शरबत बना लेना चाहिए, उसके बाद पी लेना चाहिए, उसके बाद में गाना गाना चाहिए, इससे मधुर आवाज़ हो जाती है और गाना खूब खूबसूरत लगता है। सवाल नंबर तीन, किसके घर में बरकत नहीं होती है? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब मेरे भाई मेरे दोस्त जरूर कीजिएगा। दोस्तों इसका सही आंसर है, पूजा पाठ नहीं करने वाले लोगों के घर में बरकत नहीं होती है। इसीलिए आप लोगों से दोनों हाथ जोड़ करके मैं यही कहूंगा कि जहां भी रहें वहां पूजा पाठ जरूर करते रहना चाहिए और प्रसाद जरूर चढ़ाइएगा देवी दुर्गाओं को। दोस्तों सवाल नंबर चार, सब्जी में कौन कौन सा मसाला जरूर डालकर बनाना चाहिए कि बीमारी हमेशा के लिए शरीर से मिटती रहे? दोस्तों दोस्तों इसका सही आंसर है, सब्जी में सभी मसाला डालने के कारण कोई प्रकार की बीमारी नहीं होती है, जैसे कि जीरा, मिर्च, लहसुन सब्जी में जरूर डालकर बनाना चाहिए, इससे टीबी की बीमारी नहीं होती है लहसुन डालने से, और जीरा मिर्च डालने से पेट में गैस नहीं बनता है, तो कोई प्रकार की बीमारी उत्पन्न शरीर में जैसे कि ये लकवा फालिस की बिल्कुल नहीं होती है। इसीलिए जीरा, मिर्च और लहसुन जरूर डाल करके बनवाना चाहिए। दोस्तों सवाल नंबर पाँच, पालक साग खाने से क्या फायदा मिलता है? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा कि जानकारी डायरेक्ट मिले आप तक। दोस्तों इसका सही आंसर है, जो आंतें खाना पचाती है वह बहुत मजबूत बनकर रहता है हमेशा के लिए पालक की साग खाने से। जो लोग नहीं खाते हैं उन्हीं लोगों को आंतें जो है वो कमजोर हो जाती है, उसमें लोहा विटामिन पाया जाता है। दोस्तों वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब अपने दोस्तों के पास जरूर कीजिएगा।